ओम शांति। आज अव्यक्त बाप दादा के 23 जनवरी 1987 के मधुर महावाक्य पर मनन चिंतन करते हैं। आज के murli का विषय है सफलता के सितारों की विशेषताएं। ज्ञान सूर्य ज्ञान चंद्रमा बाप दादा अपने नए सुकल्प पुराने बच्चों के सन्मुख परमात्मा तारा मंडल का हाल सुनाते हुए बोले, आज ज्ञान सूर्य ज्ञान चंद्रमा अपने चमकते हुए तारा मंडल को देख रहे हैं। वह आकाश के सितारे हैं और यह धरती के सितारे हैं। वह प्रकृति की सत्ता है, ये परमात्मा सितारे हैं, रूहानी सितारे हैं। वह सितारे भी रात को ही प्रकट होते हैं। ये रूहानी सितारे, ज्ञान सितारे, चमकते हुए सितारे भी ब्रह्मा की रात में ही प्रकट होते हैं। वह सितारे रात को दिन नहीं बनाते हैं, सिर्फ सूर्य रात को दिन बनाता है। लेकिन आप सितारे ज्ञान सूर्य ज्ञान चंद्रमा के साथ साथी बन रात को दिन बनाते हो।
अब देखो बाबा कंट्रास्ट और सिमिलैरिटी कैसे बताता है, और ये कोई सोच नहीं सकता है ना।
हाँ जी,
बिल्कुल ऐसे जैसे उंगलियों पर गिनते हैं, हर बारी नई बात बताएगा।
हाँ,
सितारों की murli पहले भी आई हुई है, इसलिए ये गॉड की खूबी है।
आई है, हाँ।
अब देखिए कि कहता है वो सितारे रात को दिन नहीं बनाते, रात पे चमकते हैं, ये भी रात में चमकते हैं, लेकिन तुम जो हो सूर्य और चंद्रमा के साथ रात को दिन बनाते हो।
हम्म हम्म हम्म
वहाँ सिर्फ सूर्य बनाता है, यहाँ चंद्रमा और सितारे भी दिन बनाते हैं।
हम्म हम्म,
फर्क हो गया। और उन सितारों में अपनी चमक नहीं होती, ना चंद्रमा में अपनी चमक होती है, वो सूर्य की चमक से ही चलते हैं।
हाँ
और ये जो है ना, ये अपनी चमक इनमें आ जाती है तो अपनी रिटेन करते हैं।
जी।
अब सूर्य परम धाम भी चले जाएगा, ये फिर भी चमकते रहेंगे।
हम्म।
फर्क तो होता है ना।
फिर बाबा ने कहा, जैसे प्रकृति के तारामंडल में अनेक प्रकार के सितारे चमकते हुए दिखाई देते हैं, वैसे परमात्मा तारामंडल में भी भिन्न भिन्न प्रकार के सितारे चमकते हुए दिखाई दे रहे हैं।
हाँ,
कोई समीप के सितारे हैं और कोई दूर के सितारे हैं, कोई सफलता के सितारे हैं तो कोई उम्मीदवार सितारे हैं।
कोई एक स्थिति वाले हैं और कोई स्थिति बदलने वाले हैं।
वहाँ तो तारे टूट जाते हैं या स्थिति बदलते हैं। हाँ, उस दिन उस बहन ने सुनाया था ना एक बड़ा अच्छा, वो कहते हैं धर्म की ग्लानि होती है, अधर्म का विनाश होता है, अर्थात धर्म नीचे आता है, खत्म नहीं होता। ये फर्क हो गया कि नहीं?
हाँ।
ऐसे वो सितारे टूट जाते हैं, ये सिर्फ स्थिति बदलते हैं।
वह स्थान बदलते हैं, यहाँ स्थिति बदलते हैं।
हाँ हाँ।
जैसे प्रकृति के तारामंडल में पुच्छल तारे भी है।
आज बाबा ने पूछल तारे की इतनी इंटरेस्टिंग डेफिनेशन दी है कि ज्ञान के अंदर पूछल तारा कौन सा होता है, बहुत ही बढ़िया दी है।
तो जैसे प्रकृति के तारामंडल में पुच्छल तारे भी है, अर्थात हर बात में, हर कार्य में यह क्यों, यह क्या, यह पूछने की पूछ वाले अर्थात क्वेश्चन मार्क करने वाले पुच्छल तारे भी हैं।
हाँ। हाँ हाँ, ये है। देखो क्या शानदार बाबा ने डेफिनेशन दिया कि जो पूछता रहे हर वक्त वो पूछल तारा है।
जैसे प्रकृति के पुच्छल तारे का प्रभाव पृथ्वी पर भारी माना जाता है, ऐसे बार बार पूछने वाले इस ब्राह्मण परिवार में वायुमंडल भारी कर देते।
हाँ हाँ हाँ।
सभी अनुभवी हो। जब स्वयं के प्रति भी संकल्प में क्या और क्यों का पूछ लग जाता है तो मन और बुद्धि की स्थिति स्वयं प्रति भारी बन जाती है।
हाँ। और वैसे भी भगवान जो सेना लेता है सब पूछल तारों की लेता है। राम ने किसकी सेना ली? पूछल तारों की सेना ली।
हाँ जी
जब उनकी पूछ कर गई तो देवता बन गए।
जी,
फिर लोगों ने सोचा कि ये कैसे पता लगेगा कि जो देवता बने पहले पूछल तारे थे, इसलिए एक को पूछ के शायद भी देवता बना के उसकी पूजा करते हैं कि इस तरह के थे।
सही बात है।
सैंपल तो रखते हैं ना, तो हनुमान जी को सैंपल रखा हुआ, अगर उसको भी दूसरे रूप में रखते तो यादगार ही नहीं रहेगा कि पहले कौन थे।
हाँ
तो सब पूछ पूछ दुनिया के अंदर क्वेश्चनिंग के बगैर तो भगवान की भी नहीं सुनते।
सही बात है।
इसलिए गीता में क्वेश्चन से शुरू होता है, और जब क्वेश्चन पूरे हो जाते हैं नष्टो मोह स्मृति लब, तो समझो पूछ कट गई।
तो बाबा कहे पूछ पूछ करने वाले मन और बुद्धि की स्थिति स्वयं प्रति भारी बन जाती है।
हम्म हम्म
साथ साथ अगर किसी भी संगठन बीच व सेवा के कार्य प्रति क्यों, क्या, ऐसा, कैसा, ये क्वेश्चन मार्क की क्यों का पूंछ लग जाता है तो संगठन का वातावरण व सेवा क्षेत्र का वातावरण फौरन भारी बन जाता है।
हम्म यानी देवताओं की जब मीटिंग्स होती थी, सभाएं लगती थी, शनि देवता को कोई इनवाइट नहीं करता था, क्योंकि वो आएगा तो कुछ ना कोई डिस्टरबेंस, कुछ ना कोई दशा होगी। शनि की दशा ऐसी है, फिर भी वो आ जाता था, अनइनवाइटेड आ जाता था। तो इसलिए उससे उस जब वो आता था कुछ ना कुछ विघ्न पड़ जाता।
तो इसी तरह बाबा कहे, साथ साथ अगर किसी भी संगठन के बीच और सेवा के कार्य के प्रति भी आ जाते हैं तो पूंछ लग जाता है।
हम्म
तो संगठन का वातावरण व सेवा क्षेत्र का वातावरण फौरन भारी हो जाता है।
हम्म हम्म हम्म
तो स्वयं प्रति, संगठन व सेवा प्रति प्रभाव पड़ जाता है ना।
हम्म
साथ साथ कई प्रकृति के सितारे ऊपर से नीचे गिरते भी है, तो क्या बन जाते हैं?
हम्म पत्थर।
पत्थर। परमात्मा सितारों में भी जब निश्चय, संबंध व स्वधारणा की ऊंची स्थिति से नीचे आ जाते हैं तो पत्थर बुद्धि बन जाते हैं।
है ना।
कैसे पत्थर बुद्धि बन जाते हैं?
हम्म
जैसे पत्थर को कितना भी पानी डालो लेकिन पत्थर पिघलेगा नहीं।
हम्म
रूप बदल जाता है लेकिन पिघलेगा नहीं। पत्थर को कुछ भी धारण नहीं होता है।
हम्म
ऐसे में जब पत्थर बुद्धि बन जाते हैं तो उस समय कितना भी कोई भी अच्छी बात महसूस कराओ तो महसूस नहीं करते हैं।
हम्म
कितना भी ज्ञान का पानी डालो लेकिन बदलेंगे नहीं।
हम्म। कहते हैं कि दाल होती है जो, उसको आग पे रखते हैं, पकाते रहते हैं, अगर बीच में उतार के ठंडी कर लो फिर चढ़ाओ तो पथरा जाती है, फिर वो गलती नहीं है। ऐसा भी हमने सुना है।
कितना भी ज्ञान का पानी डालो लेकिन बदलेंगे नहीं।
हम्म
बातें बदलते रहेंगे लेकिन स्वयं नहीं बदलेंगे।
हम्म हम्म
इसको कहते हैं पत्थर बुद्धि बन जाते हैं। तो अपने आप से पूछो, इस परमात्मा तारामंडल के सितारों बीच मैं कौन सा सितारा
हम्म। क्योंकि एक पत्थर बुद्धि है, एक पारस बुद्धि है। पारस बुद्धि दूसरे को भी टच करे तो वो पारस बन जाता है। अब भगवान को पारसनाथ कहते हैं, तो रावण को फिर हम पत्थरनाथ कहेंगे, जिसको रावण ने टच किया पथराया।
हूँ? हाँ जी, सबसे श्रेष्ठ सितारा है सफलता का सितारा।
सफलता का सितारा अर्थात जो सदा स्वयं की प्रगति में सफलता को अनुभव करता रहे, अर्थात अपने पुरुषार्थ की विधि में सदैव सहज सफलता अनुभव करता रहे। सफलता के सितारे संकल्प में भी, स्वयं के पुरुषार्थ प्रति भी कभी पता नहीं ये होगा या नहीं होगा, कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे, ये असफलता का अंश मात्र नहीं होगा।
ऐसे नहीं कहेंगे, बल्कि वो तो कहते हुआ ही पड़ा।
हुआ ही पड़ा है,
इतना निश्चय होता है, होगा की बात नहीं, ज़रूर होगा भी नहीं, हुआ ही पड़ा।
हुआ ही पड़ा है।
तो भगवान कहते हैं आप बच्चों को मैंने वरदान दिया हुआ है, हर काम हुआ ही पड़ा।
जैसे स्लोगन है, सफलता जन्मसिद्ध अधिकार है, ऐसे वह स्वयं प्रति सदा सफलता अधिकार के रूप में अनुभव करेंगे।
कहते ना इस व्यक्ति के हाथ में बरकत है, अर्थात जहाँ हाथ लगाएगा मिट्टी भी सोना बन जाएगी, ऐसे लोग कहते हैं।
सोना बन जाती है।
तो बरकत का क्या मतलब हुआ कि वरदान है इसको, इसको ब्लेसिंग है।
वरदान है।
तो इसलिए क्योंकि वो हाथ तो उसका काम कर रहा है, लेकिन पहले से ही सफलता उसकी ग्रांटेड है। तो भगवान कहते हैं मेरे बच्चे तो हैं ही सफलता के सारे। अब ब्रह्मा बाबा को क्या काम दिया शिव बाबा ने, है कि एक व्यक्ति को बाबा कहते हैं ऐसे ब्राह्मण को पकड़ लिया, बाट वेंदे ब्राह्मण फंसो। उसको क्या कहा, पहले तो उसको दर्शन कराए, साक्षात्कार कराए, देखो स्वर्ग है, महल है। फिर उसको कहा तुमको ये बनाना है। अब कैसे बनाना, एक व्यक्ति सारी दुनिया, और उसको वो स्वर्ग बनाएगा, नरक मिटाएगा भगवान की शक्ति से। इतना निश्चय था तभी तो उसको ही कहा। उससे नेक्स्ट को कहेगा, वो भी सोचेगा देखूंगा जी, लेकिन वो उसने बना दिया।
तो बाबा कहे अधिकार की परिभाषा ही है बिना मेहनत, बिना मांगने से प्राप्ति हो।
अब जिसको है बिना मांगने से प्राप्ति हो, वो कभी मांगेगा? वो तो मांगे से तो उसका मरना भुला है। अब ब्रह्मा बाबा ने, हम सोचें कि किस आधार से, कौन सा ऐसा बाबा के पास कोई जादू मंत्र था या कौन सी ऐसी शक्ति थी, जादू का डंडा था जिसे उसने कर दिया। तो अगर आप गौर से देखेंगे तो शिव बाबा ने उसको कहा तुम ही ये थे कि जो श्री कृष्ण है, ब्रह्मा का दिन ब्रह्मा की रात उसको बताई कि तुम ही कृष्ण थे और तुम अनेक बार बने हो और तुमने अनेक बार बनना है। अब किसी को ये गारंटी हो जाए, चाहे वो बैगर के वेश में हो, लेकिन तुम प्रिंस थे, इसलिए कहते हैं ना बैगर टू प्रिंस। तो बैगर टू प्रिंस का मतलब क्या है कि उसको इतना निश्चय स्मृति सदा स्पष्ट हो गई कि मैं था, मैं पहले भी बना था, अब मैंने औरों को भी बनाया था जब मैं बना था।
हम्म
तो एक निश्चय ने, वो निश्चय डगमग नहीं हुआ कि मैं बनूंगा या नहीं बनूंगा, कहीं मैं राम ना बन जाऊं, कहीं कृष्ण नंबर 3 ना बन जाऊं, नहीं।
हम्म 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 हम्म
इसलिए बाबा हमेशा स्मृति पर जोर देता है कि आपके आगे क्रिस्टल क्लियर, बिल्कुल स्पष्ट स्मृति रहनी चाहिए, जैसे कल की बात है।
हम्म
अब बाबा कहते हैं दुनिया वालों को तो लाखों वर्ष कह के जो थोड़ी बहुत स्मृति है वो भी उड़ा दी, और लाखों वर्ष का कोई ड्रामा कैसे समझेगा, पहचानेगा कैसे।
हम्म वही नहीं। हम्म
कल भी murli में था कि मंदिर बनाते रहते हैं, अभी तक मंदिर बनाते रहते हैं, तो कोई स्मृति कायम है कि देवता थे जो पूज्य थे उनके मैं मंदिर बना रहा हूँ।
हम्म
अगर किसी को कह दो करोड़ साल पहले देवता थे, देवताओं के मंदिर बनते थे, वो बनाएगा?
हम्म नहीं बनाएगा।
तो स्मृति ही चलाती है ना। जिस दिन ये स्मृति गुम हो गई, मंदिर बनाने बंद हो जाएंगे कि कभी देवता थे।
हाँ।
अब बाबा कहता है कि इतनी क्लियर स्मृति, 5000 तो वैसे कह दिया, फिर कहा कल, आज और कल, जैसे वो murli थी पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर वाली, तो पास्ट मैंने यस्टरडे, प्रेजेंट मैंने टुडे, फ्यूचर मैंने टुमारो, तो इससे वो उसने बना दिया।
हम्म हम्म पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर, सही बात है।
अब कोई व्यक्ति एक बार हिमालय चढ़ के आ जाए, एक बारी, उसको सेकंड टाइम चढ़ने में मुश्किल होगी, दूसरा सोचेगा पता नहीं पता नहीं, वो कहेगा मैं तो चढ़ा हूँ।
हम्म
और अगर वो 100 बार चढ़ चुका हो तो उसके लिए हिमालय चढ़ना ऐसे जैसे माल रोड पे सैर करना है ना, फर्क हो गया।
सही बात है, सही बात है। तो बाबा कहे अधिकार की परिभाषा ही है बिना मेहनत बिना मांगने से प्राप्त हो, सहज और स्वतः प्राप्त हो, इसको कहते हैं अधिकार।
हम्म हम्म
ऐसे ही एक स्वयं प्रति सफलता, दूसरा अपने संबंध संपर्क में आते हुए, चाहे ब्राह्मण आत्माओं के, चाहे लौकिक परिवार व लौकिक कार्य के संबंध में, सर्व संबंध संपर्क में संबंध में आते, संपर्क में आते, कितना भी मुश्किल बात को सफलता के अधिकार के आधार से सहज अनुभव करेंगे, अर्थात सफलता की प्रगति में आगे बढ़ते जाएंगे।
हम्म अब जैसे कोई राजा है, अब राजा तक पहुंचना कितना मुश्किल होता है, राजा तक पहुंचना कितना मुश्किल है एक साधारण व्यक्ति के लिए। और कई बार राजा तक नहीं पहुंच पाते, इस कारण से वो निराश हो जाते हैं।
हाँ।
और राजा तक पहुंचने पर भी वो कहते हैं ये राजा नहीं है। देखो नहीं, जैसे एक किसी ने गांव वाले को कहा, उसने कहा मैंने राजा देखना है।
<laughs>
उसने कहा राजा तो कैपिटल सिटी में, राजधानी में होता है। उसने कहा उसकी निशानी क्या है? तो उसने कहा बड़ा सजा हुआ होता है, उसके अच्छा बहुत बढ़िया ताज होता है, ड्रेस होता है, अलग तरह का होता है। गया तो राजमहल पूछ के गया, तो राजमहल के गेट पर भी जो खड़ा होता है उसका भी यूनिफॉर्म होता है, गोल्ड के बटन होते हैं, पगड़ी पहनी होती है।
हाँ।
तो उसने कहा महाराज की जय हो, उसको कहने लग गया।
हम्म।
उसने कहा महाराज मैं नहीं हूँ भाई, महाराज अंदर हैं। अंदर गया तो उससे कोई बेटर था, उनका इंचार्ज था सिक्योरिटी गार्ड्स का, उसकी ज़रा और बेटर ड्रेस थी। तो उसने कहा महाराज की जय हो। उसने कहा भाई मैं महाराज नहीं हूँ, अंदर जाओ। फिर उसको कोई उसका अधिकारी मिल गया, उसकी स्टिल बेटर ड्रेस थी।
हम्म।
तो उसने फिर कहा महाराज की जय हो। ऐसे कहता गया, सब ने कहा अंदर है अंदर है, बेचारा सोच में पड़ गया। आखिरकार वो महाराजा तक पहुंच गया और उसने कहा ही नहीं महाराज की जय हो। उसने कहा पता नहीं ये भी महाराज है या नहीं, मुझे कहीं और भेज देगा। ऐसी स्टोरी सुनाते हैं।
हाँ।
लेकिन उसकर पहुंचने के लिए कितने स्टेप्स होते हैं।
हम्म।
लेकिन अगर महाराज का ब्रदर इन लॉ आ जाए मान लो दूसरे देश से, तो उसको तो सल्यूट करके कहेंगे अंदर जा, क्योंकि अधिकारी है। तब बाबा कहता है कि अधिकार के कारण से व्यक्ति महाराज की गोद में भी बैठ जाता, उसका बच्चा है तो, वरना आपके लिए प्रॉब्लम है।
हम्म। हम्म।
तो ये जो भगवान ने अधिकार दिया हुआ, ऑल राइट्स रिजर्व्ड, तो बाबा कहते हैं पहले तो हर एक बच्चे का, ब्रह्मा बाबा का केवल ऑल राइट रिजर्व्ड नहीं है, आदि रत्नों का उनके स्थान पर ऑल राइट रिजर्व है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लास्ट से लास्ट बाबा के बच्चे का भी स्वर्ग में आने का स्वर्ग ऑल राइट रिजर्व्ड है, क्योंकि उसने बाबा कहा हुआ, रिलेशन एस्टेब्लिश्ड है।
हम्म। हम्म।
इसलिए सब चीज़ हमारी निश्चित है।
इसीलिए रिपीट करना है। और लोग उल्टा पूछने लग जाते हैं कि जी अगर ड्रामा रिपीट होता है तो पुरुषार्थ कैसे करने की क्या आवश्यकता। वो सच्चे हैं एक भाव से, क्योंकि पुरुषार्थ है ही नहीं इसमें। वो जो पूछते हैं और हम उनको आंसर देते हैं कि गलत सवाल पूछा तुमने, पुरुषार्थ की आवश्यकता है, वास्तव में वो ठीक कह रहा है कि जब ड्रामा रिपीट होना है तो पुरुषार्थ की उसको तो मिलना ही है। अगर इस अधिकार के एंगल से देखें तो ठीक कह रहा है कि पुरुषार्थ की आवश्यकता नहीं है।
सही बात है।
आजकल भी हमें बाबा कहते हैं ना, तुम पुरुषार्थ पुरुषार्थ बहुत सालों से पुरुषार्थ कह रहे, छोड़ो, प्रारब्ध देखो, यानी स्मृति लब्ध बनो तो नष्टो मोह आप ही हो जाएगा।
सही बात है।
जब तक आप नष्टो मोह की कोशिश करेंगे आप पुरुषार्थी हैं।
तो इसीलिए बाबा कहे, संबंध संपर्क में आते कितनी भी मुश्किल बात को सफलता के अधिकार के आधार से सहज अनुभव करेंगे, अर्थात सफलता की प्रगति में आगे बढ़ते जाएंगे।
हाँ। हम्म हम्म
हाँ, समय लग जाता है, लेकिन सफलता का अधिकार प्राप्त होकर के ही रहेगा।
हम्म
ऐसे स्थूल कार्य व अलौकिक सेवा का कार्य, अर्थात दोनों क्षेत्र के कर्म में सफलता के निश्चय बुद्धि विजयी रहेंगे।
हम्म
कहाँ कहाँ परिस्थिति का सामना भी करना पड़ेगा, व्यक्तियों के द्वारा सहन भी करना पड़ेगा, लेकिन वह सहन करना उन्नति का रास्ता बन जाएगा।
हम्म। अब देखिए कि अगर ये बात स्मृति में रखे कोई कि सहन करना उन्नति का रास्ता है, जैसे कहते हैं फुटबॉल आपके पाँव तक आएगा तभी आप किक लगाएंगे, कोई परीक्षा आएगी तभी आप अगली क्लास में जाएंगे।
हम्म हम्म
अगर ये शब्द को याद रखे तो परीक्षा को welcome करेगा, परीक्षा को टालेगा। अब दुनिया के लोग जिनको ज्ञान नहीं है, हंस रहे हैं, खेल रहे हैं, आप उनको न्यूट्रल होके देखें, उनको पता ही नहीं है।
हम्म हम्म
जैसे बलि के बकरे अगले दिन उनका क्या होना है वो तो उसको पता है, वो उसको घास दे वो बड़े प्यार से खा रहे हैं, ये तो नहीं पता कल क्या होना है हमारे साथ।
हम्म,
तो इसलिए बाबा कहते हैं जिसको कल का पता होगा उसी को ख्याल आएगा ना।
सही बात है।
तो इसलिए ये परीक्षा होना तो अच्छा है। कोई कहे मेरे आगे परीक्षा ही ना आए, और मान लो भगवान मान ले उसकी बात कि चलो तेरे आगे कोई परीक्षा नहीं आएगी, उसी क्लास में बैठा रहेगा।
हम्म। तो इसीलिए बाबा कहे कहाँ कहाँ सहन भी करना पड़ेगा, लेकिन फिर भी लेकिन वह सहन करना उन्नति का रास्ता बन जाएगा।
हम्म हम्म
परिस्थिति को सामना करते परिस्थिति स्वस्थिति के उड़ती कला का साधन बन जाएगा। अर्थात हर बात में सफलता स्वतः सहज और अवश्य प्राप्त होगी।
हाँ,
सफलता का सितारा उसकी विशेष निशानी है, कभी भी स्व की सफलता का अभिमान नहीं होगा, वर्णन नहीं करेगा, अपने गीत नहीं गाएगा, लेकिन जितनी सफलता उतना नम्रचित, निर्माण, निर्मल स्वभाव होगा।
हाँ,
और दूसरे उसके गीत गाएंगे, लेकिन वह स्वयं सदा बाप के गुण गाएगा।
अब देखिए कितनी गहरी बात है कि जो गीत गाना शुरू करेगा उसकी सफलता चढ़ती कला रुक जाएगी, और जो नम्र रहेगा और दूसरे उसको कहेंगे शाबाश, वो आगे बढ़ेगा।
सही बात है। हम्म हम्म
मान लीजिए एक व्यक्ति ने 8वीं क्लास पास कर ली और उसने वर्णन करा, अरे हम तो अब 8वीं पास हो गए रे, हम तो 8वीं पास हैं, जगह जगह जाके कहेगा तो क्या होगा?
हम्म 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 हम्म
वो बस 8वीं ही रह जाएगा, वो समझेगा 8वीं पास मैंने फाइनल है, तभी तो बोल रहा है।
हम्म
और जो 8वीं पास हो गया फर्स्ट के डिवीज़न में, माता पिता ने कहा बहुत अच्छा, टीचर ने कहा बहुत अच्छा, वो और उसको उसकी स्पीड को बढ़ाएगा कि मैं 9वीं में भी अच्छा बनूं।
हम्म,
तो इसलिए कभी भी सफलता को जो बाबा कहता है सभी अभिमान आ जाए, अभिमान एक रुकावट है।
सही बात।
जैसे अकड़ जाए कोई, मुर्दे को कहते हैं अकड़ा हुआ है, जिंदा व्यक्ति नरम होता है।
हम्म हम्म,
और जिसकी इंद्रियां सारी नरम हो, जैसे लोग आजकल सर्कस वगैरह में आप देखते हैं, लगता है कि उसकी हड्डियां ही नहीं है, तो कितना मोल्डिंग पावर, उसका मोल्डिंग पावर कितना रहता है, पाइप में से भी निकल के आ जाएगा।
हाँ, रबर, हाँ।
तब भगवान कहता है अगर सारा हड्डी सारा अकड़े ना भी, कुछ अकड़ उसके अंदर कहीं पर है, गड़बड़ हो सकती है ना वहाँ, हार्ट की आर्टरी में अगर अकड़ जाए तो क्या होता है, हार्ट फेल हो जाता है।
हम्म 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 हम्म
इसलिए भगवान कहते हैं अकड़ जो है, जिसको कहते हैं अभिमान, ये सफलता का नहीं आना चाहिए।
हम्म
तब कहा जाता है नेकी कर दरिया में डाल, निमित्त बन के आगे बढ़ो, तुमको दिलाई किसने, मैं सफल हो गया वो तो ठीक है, दिलाई किसने?
हम्म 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 हम्म, सही बात है,
अगर टीचर अच्छा नहीं पढ़ाता तुम सफल होते?
बिल्कुल नहीं।
तब भगवान कहता है अगर ये याद रखो किसी ने उसने दिलवाई है, तब आप अभिमान नहीं आएगा।
हम्म हम्म
क्या होता है, दिलवाता वो है और समझते मैंने पाई।
हम्म, मैंने किया।
अब मान लो किसी जिज्ञासु को समझाया, वो अच्छा स्टूडेंट बन गया, क्योंकि ज्ञान किसका है?
हम्म परमात्मा का ज्ञान।
परमात्मा का। अब उसको बहुत बड़ा रॉयल व्यक्ति है, लेकिन उसको परमात्मा का ज्ञान समझ में आ गया, तो मैं कहूँ मैंने समझाया, मैं तो डिलीवरी बॉय हूँ, मैं किसी अच्छी कंपनी का पिज़्ज़ा जाके कस्टमर को देता हूँ तो कंपनी का माल है ना, वो मुझे खुश होके कहता है क्योंकि कंपनी का रिप्रेजेंटेटिव हूँ, मैं समझूँ मैं ही पिज़्ज़ा मेकर हूँ।
हम्म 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 हम्म
गड़बड़ होती है ना।
सही बात है। इसीलिए बाबा ने कहा कि दूसरे उसके गीत गाएंगे, वो बाप के गीत गाएगा।
हाँ हाँ,
सफलता का सितारा कभी भी क्वेश्चन मार्क नहीं करेगा, सदा बिंदी रूप में स्थित रहे, हर कार्य में औरों को भी ड्रामा की बिंदी स्मृति में दिलाए, विघ्न विनाशक बनाए, समर्थ बनाए, सफलता की मंजिल के समीप लाता रहेगा दूसरों को भी।
देखिए, क्योंकि बिंदी जो होती है उसमें कोई भी एंगुलरिटी नहीं होती, वो सदा एक समान रहती है।
एक समान रहती।
जिधर तो देखो बिंदी है, हर एक के लिए वो बिंदी है।
हम्म
दूसरी चीज़ जो होती है, मान लो आपने 10 को देखा, 10 को, तो जिसकी तरफ 0 है वो 0 देखेगा, जिसकी तरफ 1 है वो 1 देखेगा, जो सामने से वो 10 देखेगा।
हम्म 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 बिल्कुल।
फर्क हो गया ना,
सफलता का सितारा कभी भी हद की सफलता के प्राप्ति को देख प्राप्ति की स्थिति में बहुत खुशी और परिस्थिति आई व प्राप्ति कुछ कम हुई तो खुशी भी कम हो जाए,
हद में आ गया ना।
ऐसी स्थिति परिवर्तन करने वाले नहीं होंगे।
हाँ, अब हद का क्या होता है, जैसे बॉर्डर है तो आप बॉर्डर के अंदर हैं, इंडिया के बॉर्डर के, तो आपको सेफ है।
हम्म
अगर आपने 2 कदम दूसरे दुश्मन देश के या पड़ोसी देश के बॉर्डर में चले गए तो आपको पकड़ के जेल में ले जाएंगे।
हम्म
सीता का क्या हुआ, बॉर्डर ही तो क्रॉस किया, तो हद वाले का तो बॉर्डर होगा, और जिसका बॉर्डर ही नहीं है उसको तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब उसका है।
सही बात। हम्म
हम खुद बॉर्डर बना लेते हैं, हम किसी को इग्नोर कर देते हैं, किसी का निरादर कर देते हैं, किसी को सम्मान नहीं देते, किसी को दिल को ठेस पहुंचा देते हैं।
हम्म हम्म
उस वक्त तो हम समझते हैं बहुत हम बड़े हैं।
हम्म
अच्छा, वो व्यक्ति जब कोई ऐसी परिस्थिति आती है, उसी व्यक्ति को हमें काम करना होता है और उसका बेचारे का दिल बुझा हुआ वो आता ही नहीं करने, आपको तो प्रॉब्लम आ गई, समस्या आ गई कि नहीं आ गई।
हम्म हम्म बिल्कुल।
इसलिए भगवान कहता है कि बेहद आज की murli में भी क्या था? बेहद के बेहद बेहद के वर्षा देने वाला हद की बात करे तो उसको वर्षा ही नहीं है।
बेहद वर्षा ही नहीं मिलेगा।
हाँ, जो चीज़ चादर में समेटनी है उसके लिए कोई पॉकेट आगे करे तो क्या पाएगा?
तो इसलिए फिर आगे बाबा कहते हैं कि सफलता का सितारा कोई हद की सफलता के प्राप्ति को देख प्राप्ति की स्थिति में बहुत खुशी और परिस्थिति आई व प्राप्ति कुछ कम हुई तो खुशी को भी कम कर देता है।
हाँ।
ऐसी स्थिति परिवर्तन वाले नहीं होंगे, सदा बेहद के सफलता मूर्त होंगे। एक रस एक श्रेष्ठ स्थिति पर स्थित होंगे, चाहे बाहर की परिस्थिति व कार्य के बाहर के रूप असफलता अनुभव हो, लेकिन सफलता का सितारा असफलता की स्थिति के प्रभाव में न आए।
नहीं आएगा। हाँ,
सफलता के स्वस्थिति से असफलता को भी परिवर्तन कर लेगा।
ये है सफलता का स्तर। भाव ये है कि दूसरे उसको कुछ भी कहें उसके प्रभाव में नहीं, उसको सफलता की असली परिभाषा पता कि सफलता क्या होती है, उसको असली परिभाषा पता। दिल्ली में जो असेंबली है उसके स्पीकर वो हमारे एक प्रोग्राम में आए थे, तो उन्होंने हमको एक छोटी सी कथा सुनाई थी।
अच्छा।
कहते हैं कि एक माता जो थी वो जब जाती थी अपनी जॉब पे तो उसने रास्ते में एक लिस्ट बना के सामान की क्या खरीद अपने मंथली राशन की रास्ते में राशन की दुकान पर दे गई कि भाई मेरे आने तक तुम उसको निकाल के रखना।
निकाल के रखना।
और उसने अपने बच्चे को भी कहा कि तुम उस दुकान पे आ जाना, मैं तुम्हें आते हुए, वो स्कूल में पढ़ता था, ले जाऊंगी। उसने अच्छी लिस्ट बनाई थी, तो दुकानदार ने उसको सारा सामान दे दिया और उसके बच्चे को जैसे होता ना एक टॉफ़ी दी, तो बच्चे ने मना कर दी। उसने बहुत सारा सामान खरीदा था, तो उस दुकानदार ने पूरा टॉफ़ी का जो डिब्बा था बच्चे के आगे रखा, उठा ले, बच्चे ने फिर भी मना कर दिया। अच्छा, तो माता ने कहा बच्चा तू ले लेना है, तो उसने कहा मैं नहीं लूँगा जब तक ये खुद नहीं देगा। तो फिर दुकानदार ने उसको अपने हाथ से टॉफ़ी अपनी मुट्ठी भर के दे दी, ले ली उसने। तो माता ने कहा क्यों बेटा तू ये क्यों कह रहा था कि तू उसने दी तुमने नहीं ली, उसने सारा डब्बा तेरे आगे रखा तुमने नहीं ली, उसने दी तुमने ले ली। कहता मम्मी पहले वो मुझे एक दे रहा था, फिर उसने कहा कि तुम ले लो, तो मेरी तो मुट्ठी छोटी सी है, तो मैंने अब उसने जब दी तो उसकी बड़ी मुट्ठी थी ना, इसलिए मैंने ये ले ली। तो इसलिए जो सफलता वाला हो तो उसके इतना ध्यान रहता।
तो सही बात है। तो बाबा कहे यह है सफलता के सितारे की विशेषताएं। अभी अपने से पूछो मैं कौन हूँ? सिर्फ उम्मीदवार हूँ व सफलता स्वरूप हूँ? उम्मीदवार बनना भी अच्छा है, लेकिन सिर्फ उम्मीदवार बन चलना, प्रत्यक्ष सफलता का अनुभव न करना, इसमें कभी शक्तिशाली कभी दिल शिकस्त या नीचे ऊपर होने का ज़्यादा अनुभव करते हैं। जैसे कोई भी बात में अगर ज़्यादा नीचे ऊपर होता रहे तो थकावट हो जाती है।
हाँ, कहते हैं ना गर्म सर्द हो गया, इसको निमोनिया हो गया, तो निमोनिया उसी को होता जो कभी गर्म कभी सर्द हो। हाँ।
तो इसमें भी चलते चलते थकावट का अनुभव दिल शिकस्त बना देता है। तो ना उम्मीदवार से उम्मीदवार अच्छा है, लेकिन सफलता स्वरूप का अनुभव करने वाला सदा श्रेष्ठ है। अच्छा, सुना तारामंडल की कहानी। सिर्फ मधुबन का हाल तारामंडल नहीं है, बेहद ब्राह्मण संसार तारामंडल है।
कि ऐसे नहीं बाबा कहता है कि मैं अव्यक्त बाबा आया हुआ हूँ, मधुबन के हॉल में बैठा हूँ और कह रहा हूँ कि अपने तारामंडल को सुना रहा हूँ। जो हॉल में बच्चे बैठे हैं वही तारामंडल है।
नहीं।
नहीं, सारे वर्ल्ड में बेहद का जो ब्राह्मण परिवार है वो तारामंडल है।
अच्छा, सभी आने वाले नए बच्चे, नए भी है और पुराने भी है, बहुत पुराने, क्योंकि अनेक काल में हो तो अति पुराने भी हो, तो नए बच्चों का उमंग उत्साह, मिलन मनाने का ड्रामा की नूंद प्रमाण पूरा हुआ। बहुत उमंग रहा, जाए जाए इतना उमंग रहा जो डायरेक्शन भी नहीं सुना। मिलन की मस्ती में मस्त थे ना, कितना कहो कम आओ कम आओ तो कोई सुने ही नहीं। बाप दादा ड्रामा के हर दृश्य को देख हर्षित होते हैं कि इतने सब बच्चों को आना ही था, इसलिए आ गए। सब सहज मिल रहा है ना।
मुश्किल तो नहीं है ना? यह भी ड्रामा अनुसार समय प्रमाण रिहर्सल हो रही है।
यानी जितने कहे गए थे हर जगह भेजा जाता है ना, हॉल की कैपेसिटी के अनुसार लिमिट बांधी जाती है, लेकिन लिमिट तोड़ करके मान लो डबल आ गए, 3 गुना आ गए।
लिमिट।
अब बाबा का इसमें क्या रिस्पॉन्स है? और कोई मैनेजर मैनेजमेंट करने वाला हो क्या, देखो जी हमने तो 1000 बुलाए थे, अब 3000 आ गए, अब 1000 का कहाँ अकोमोडेशन, 3000 का कहाँ, कहाँ उनको स्नान कराएं, भोजन की व्यवस्था, 1000 की जगह 3000 आ जाएंगे तो क्या होगा, आदि आदि।
सही बात।
लेकिन बाबा ने उसको देखो कैसे कहा। बाबा ने कहा कि इतने मस्त हो गए, इतने खो गए कि डायरेक्शन को सुना ही, देखा ही नहीं, आ गए।
सुना ही नहीं।
तो बाबा कहता है ड्रामा अनुसार आ गए, इसलिए क्या कहता है कि ठीक है कि भले हर्षित है।
भगवान भी हर्षित है।
तो हम भी अगर ऐसी परिस्थिति में कोई चीज़ हमारे इसी प्रकार से हमारे साथ 3 गुना कोई आ जाए तो हम उस प्रकार से हर्षित होने की ये ज्ञान जो बाबा हमें बता रहा है इसको हमें धारण करेंगे तो हम हर्षित हो सकते हैं। वैसे भी कहते हैं प्रेम में नियम नहीं होता, प्रेम वाले निमंत्रण नहीं मांगते, प्रेम वालों को चिट्ठी नहीं लिखी जाती कि तुम भाई 10 लोग आना। प्रेम में जितने हैं वो सारे चल पड़ते हैं और वो भी सारे रिसीव कर लेते हैं। वो कहते हैं भाई आपके घर में तो जगह ही नहीं, तो कहते हैं मेरे दिल में तो जगह है।
दिल में जगह है।
तो ये बात है।
सही बात है। तो इसीलिए बाबा भी कहते हैं भले आओ।
हाँ, तो बाबा कहते हैं आप भी बड़ा दिल रखो, आपके यहाँ भी कभी ऐसा कुछ हो जाए तो मन में सोचो भी नहीं, क्योंकि ड्रामा है।
सही बात है। तो बाबा कहे, इसलिए बाबा ड्रामा के हर दृश्य को देख हर्षित होते हैं।
हाँ, और ड्रामा का मतलब क्या होता है कि समथिंग एबनॉर्मल। ड्रामा नाटक बनता ही तब है या तो खुशी ज़्यादा हो या गम ज़्यादा हो। अगर वैसे ही ना हो तो हम घर में बैठे ड्रामा क्यों देखेंगे? तो ये सृष्टि का ड्रामा है।
सही बात।
इसमें तभी बाबा ने कहा कि बहुत खुशी में भी ना आ जाओ, है खुशी हो थोड़ी सी तो बहुत ना आ जाओ, और गम हो थोड़ा सा तो उसको गम ना समझ लो, तो दोनों में खुश रहो।
सही बात। बैलेंस,
ये बैलेंस में नहीं, दोनों में खुश रहो।
खुश रहो, दोनों परिस्थितियों में खुश रहो।
हाँ, ये है ड्रामा।
ड्रामा के हर दृश्य को देख हर्षित होते हैं कि इतने सब बच्चों को आना ही था, इसलिए आ गए।
हाँ,
अब सहज मिल रहा है ना, मुश्किल तो नहीं है ना।
हाँ।
यह भी ड्रामा अनुसार।
अब देखिए जो आए हैं उनको मिल तो 1/3 ही रहा होगा क्योंकि 3 टाइम्स आ गए हैं, है ना।
हम्म हम्म हम्म
अगर खाटें मिलनी थी तो उसकी जगह उन्होंने फट पे सुला दिया।
पट मिला होगा। हाँ।
अच्छा, अगर भोजन में 1 घंटे में पूरा होना तो 2 घंटे में पूरा होगा, थोड़ा लाइन में।
हम्म
लेकिन बाबा ने सारी परिस्थिति बताकर कि भी ऐसे हुआ है, तुम लोगों ने नियम वगैरह नहीं सुना, आ गए हो।
हम्म हम्म
तो फिर कहता है जो मिला उसमें खुश होना।
हम्म हम्म
व्यक्ति आप ही सोचेगा कि जब एक की जगह 3 आ गए तो कुछ तो होगा, वो संतुष्ट हो जाएंगे।
हम्म
वैसे वो कहेंगे हम आ गए जी, देखो हमारे लिए जगह ही नहीं है।
<laughs>
तो इसलिए बाबा ने पहले उसको एक्सप्लेन करके फिर उनसे क्वेश्चन पूछा है।
हम्म। तो इसीलिए बाबा कहे सहज मिल रहा है ना, मुश्किल तो नहीं है ना।
हाँ हाँ हाँ
ये भी ड्रामा अनुसार समय प्रमाण रिहर्सल हो रही है।
हाँ हाँ
सभी खुश हो ना, मुश्किल को सहज बनाने वाले हो ना।
हाँ। हम्म
हर कार्य में सहयोग देना, जो डायरेक्शन मिलते हैं उसमें सहयोगी बनना, अर्थात सहज बनाना।
हम्म। अब उनको कह रहा है कि मुश्किल तो नहीं लग रहा आप, क्योंकि अंडर the circumstances है ना।
हम्म
तो ऐसा फिर ये भी क्या रिहर्सल हो रही है, हो सकता है नेक्स्ट टाइम तुम आओ तो मैं इससे भी कम, अगर संख्या बढ़ जाएगी डायरेक्शन में सारी सही तो कम हो जाएगा, तो उसमें भी संतुष्ट रहना है।
हम्म इससे भी कम हो। हम्म
ये तो अभी रिहर्सल है।
तो बाबा कहे अगर सहयोगी बनते हैं तो 5000 भी समाना मुश्किल है। सॉरी, अगर सहयोगी बनते हैं तो 5000 भी समा जाते, और सहयोगी नहीं बनते अर्थात विधि पूर्वक नहीं चलते तो 500 भी समाना मुश्किल है।
नहीं है। हम्म हम्म
इसलिए दादियों को ऐसा अपना रिकॉर्ड दिखाकर जाना जो सबके दिल से यही निकले कि 5000 500 के बराबर समाये हुए थे।
हम्म हम्म हम्म
इसको कहते हैं मुश्किल को सहज करना।
हम्म
तो सबने अपना रिकॉर्ड बढ़िया भरा है ना, सर्टिफिकेट प्रमाण पत्र अच्छा मिल रहा है।
हम्म।
ऐसे ही सदा खुश रहना और खुश करना तो सदा ही तालियां बजाते रहेंगे।
अब देखो बाबा ने क्या कहा कि जैसे रहे हुए हो, जो कुछ तुमको मिला है उसमें ऐसी संतुष्टता दिखाओ, भले मुश्किल लगा हो लेकिन कोई बहुत अच्छा रहा जी, कोई कहे जी दिन तो काट लिया पर बड़ी मुश्किल से काटा, तो फर्क हो गया ना।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो उसमें adjustment power, moulding power, cooperation with the other side, कि भी उनको हम मदद करें थोड़ी सी, ऐसे नहीं ऐसे कर लें, ये बाबा सिखा रहा है।
hmm hmm हम्म हम्म
ये प्रैक्टिकल, सिर्फ योग नहीं सहयोग।
तो इसीलिए बाबा कहे तो 5000 भी उस साल 5000 आ गए थे ओम शांति भवन में।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
तो सबने अपना रिकॉर्ड बढ़िया भरा है ना, सर्टिफिकेट अच्छा मिल रहा है। ऐसे ही सदा खुश रहना और खुश करना, तो सदा ही तालियां बजाते रहेंगे। अच्छा रिकॉर्ड है।
तालियां तो खुशी में होती है ना। और बाबा कहते हैं घटना क्या हुई, पढ़ाई क्या हुई, उसका कोई मतलब नहीं, सर्टिफिकेट क्या मिला। तो सर्टिफिकेट अगर संतुष्टता का मिलता है तो बड़ी बात है।
वही देखना। तो बाबा कहे अच्छा रिकॉर्ड है, इसलिए देखो ड्रामा अनुसार दो बार मिले। वह यह नयों की खातरी ड्रामा अनुसार हो गई। अच्छा, सदा रूहानी सफलता के श्रेष्ठ सितारों को सदा एक रस स्थिति द्वारा विश्व को रोशन करने वाले ज्ञान सूर्य ज्ञान चंद्रमा के सदा साथ रहने वाले, सदा अधिकार के निश्चय से नशे और नम्रचित स्थिति में रहने वाले ऐसे परमात्मा तारामंडल के शौर्य चमकते हुए ज्ञान सूर्य ज्ञान चंद्रमा बाप दादा की रूहानी स्नेह संपन्न याद प्यार और नमस्ते।
अब देखिए बाबा संतुष्टता के लिए हमेशा कहता है, स्वयं भी संतुष्ट, दूसरे भी संतुष्ट।
हम्म हम्म
अब जिसमें बाबा ने उनको कहा कि देखो जो कुछ है उसमें संतुष्ट हो, अच्छा हम हैं।
हम्म हम्म हम्म
फिर बाबा कहता है कि खुद तो संतुष्ट हो, जिन्होंने ये फैसिलिटी दी है जितनी दे सकते थे उनको भी ऐसा रिकॉर्ड दिखाओ कि हम संतुष्ट हैं, ताकि वो भी संतुष्ट हो कि मेरे थोड़े में भी संतुष्ट होके उनका भी संतुष्टता का सर्टिफिकेट मिले।
हम्म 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 हम्म, बिल्कुल।
ये बात है।
तो ये थी आज के बाबा के सफलता के सितारों की विशेषता की murli, जिसमें बाबा ने एक तो परमात्मा तारामंडल, प्रकृति का तारामंडल, दोनों के क्या डिफरेंसेस है, किस तरह से वो तारामंडल और ये तारामंडल में अंतर है, उस बात को स्पष्ट करते हुए फिर दो प्रकार के सितारे बताए, सफलता के, उम्मीदवार के। सफलता के सितारों की विशेषता बाबा ने एक एक करके बताना शुरू किया और बताते हुए यही कहा कि सफलता के सितारे भले कैसी भी परिस्थिति हो, कैसे भी संबंध संपर्क में आत्माएं हो, लेकिन फिर भी वो कभी भी कोई बात में हार नहीं स्वीकार करते, वो सदा ही विजय का अनुभव करते हुए सफलता मूर्त बन करके जैसे दूसरों के आगे भी सैंपल हो जाते हैं। तो ये थे बाबा के सफलता के सितारों की विशेषताएं। अच्छा, ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com/tvpeaceofmind.
Just a click for a peaceful life.